Hi viewers, welcome back to my channel. Friends, ये देखिए आज हम सीखेंगे बहुत ही सुंदर सा और यूनिक सा knitting पैटर्न। इस design को आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, लेडीज़ cardigan में, लेडीज़ jacket में, लेडीज़ श्रग में, गर्ल्स टॉप में, बच्चों के सेट में, जेंट्स हाफ सेट और फुल सेट में अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए फ्रंट साइड से ये इस तरह से दिखता है और बैक साइड से ये इस तरह से दिखता है। तो इस design को बनाने के लिए जो Fande चाहिए होंगे वो नाइन के मल्टीपल से होंगे। नाइन यानी कि नाइन Fande, नाइन Fande, नाइन Fande, नाइन Fande, नाइन Fande और लास्ट में आपको चार Fande एक्स्ट्रा रखने होंगे design को इक्वल करने के लिए और दो Fande एज स्टिच के होंगे। और ये जो design है टोटल दस रॉ का design है। तो चलिए फैन बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पर नाइन के मल्टीपल से अट्ठारह Fande लिए हैं, प्लस चार Fande साइड में design को इक्वल करने के लिए लिए हैं, तो टोटल बाईस Fande हो गए और दो Fande एज स्टिच के, तो टोटल यहाँ पर हमारे पास जो हैं वो चौबीस Fande हो गए हैं। और नीचे से दो रॉ उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर निकाल ली है। तो चलिए बनाते हैं। ये इसकी पहली रॉ है और सीधी साइड है। तो देखिए एज स्टिच स्लिप करेंगे और यहाँ से देखिए स्टार्टिंग में चार Fande सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार। अब यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एक फंदा सीधा, फिर जाई डालेंगे, छः Fande सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। ये देखिए स्टार्टिंग के पांच Fande छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने दो फंदों का एक फंदा बनाया, फिर एक फंदा सीधा बुना, जाई डाली, छः Fande सीधे, दो, चार, छः। ये हमारा नौ फंदों का पैटर्न है। देखिए दो, चार, छः, आठ, नौ। फिर से इस पैटर्न को बार बार रिपीट करेंगे। तो फिर से एक बार देखिए आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, छः Fande सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। आगे के पांच फंदे छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमने दो पैटर्न कंप्लीट किए हैं। लास्ट में एस स्टिच है, एस स्टिच सीधा बुन लेंगे। तो पहली रॉ कंप्लीट हो चुकी है। अब दूसरी रॉ है और उल्टी साइड है। एस स्टिच स्लिप करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे। अब यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। छः फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। फिर जाई डालेंगे, धागा आगे लेकर आएंगे, एक फंदा उल्टा और दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे उल्टा बुनते हुए। आगे के दो फंदे छोड़कर यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने छः फंदे उल्टे बनाए, दो, चार, छः। फिर जाई डाली, एक फंदा उल्टा, दो फंदों का एक फंदा बनाए। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे। तो फिर से एक बार देखिए, छः फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। जाई डालेंगे, धागा आगे लाएंगे, एक फंदा उल्टा, दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे उल्टा बुनते हुए। और लास्ट में हमारे पास चार फंदे बचेंगे, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, एस स्टिच उल्टा बना लेंगे। अब देखिए ये हमारी तीसरी रॉ है और सीधी साइड है। एस स्टिच स्लिप करेंगे, स्टार्टिंग में दो फंदे सीधे, एक, दो। यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, छः फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। आगे के तीन फंदे छोड़कर यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने दो फंदों का एक फंदा बनाया, एक फंदा सीधा, जाई डाली, छः फंदे सीधे, दो, चार, छः। फिर से पैटर्न रिपीट करते हैं। तो फिर से देखिए, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, छः फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। स्टार्टिंग के तीन फंदे छोड़कर यहाँ तक हमारे दो पैटर्न कंप्लीट हो गए हैं। लास्ट में तीन फंदे हैं, दो फंदे सीधे, एक, दो, ए स्टिच सीधा बना लेंगे। तो देखिए चौथी रो जो है वो कंप्लीट हो चुकी है। अब ये हमारी पांचवी रो है और उल्टी साइड है। एज स्टिच स्लिप करेंगे, यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, जाई डालेंगे, धागा आगे लाएंगे, एक फंदा उल्टा, दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, उल्टा बुनते हुए छः फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। स्टिच छोड़कर यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने जाई डाली, एक फंदा उल्टा, दो फंदों का एक फंदा, छः फंदे उल्टे, दो, चार, छः। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, जाई डालेंगे, धागा आगे लाएंगे, एक फंदा उल्टा, दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, उल्टा बुनते हुए छः फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। लास्ट में हमारे पास पांच फंदे रहेंगे। तो फिर से देखिए, जाई डालेंगे, धागा आगे लाएंगे, एक फंदा उल्टा, दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, उल्टा बुनते हुए एक फंदा उल्टा, ए स्टिच उल्टा बना लें। चौथी रो कंप्लीट हो चुकी है। अब देखिए पांचवी रो है और सीधी साइड है। एस स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, छः फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। ये देखिए ऐसे छोड़कर यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने दो फंदों का एक फंदा बनाया, एक फंदा सीधा, जाई डाली, छः फंदे सीधे, दो, चार, छः। फिर से पैटर्न रिपीट करते हैं। आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, छः फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। अब लास्ट में पांच फंदे रहेंगे तो आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा, ए स्टिच सीधा बना लेंगे। पांचवी रो कंप्लीट हो चुकी है। अब छठी रो है और रॉन्ग साइड है। अब देखिए एस स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। अब यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे स्लिप करेंगे, वन टू, और बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एक फंदा उल्टा, जाई डालेंगे, छः फंदे उल्टे, एक दो तीन चार पाँच छः। ये देखिए आगे के पांच फंदे छोड़कर यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने दो फंदों का एक फंदा बनाया, एक फंदा उल्टा, जाई डाली, छः फंदे उल्टे, दो चार छः। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, दो फंदे स्लिप करेंगे, वन टू, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एक फंदा उल्टा, जाई डालेंगे, छः फंदे उल्टे, एक दो तीन चार पाँच छः। आगे के पांच फंदे छोड़कर यहाँ तक हमने दो पैटर्न कंप्लीट किए हैं। ए स्टिच उल्टा बना लेंगे। सातवीं रो है सीधी साइड, ए स्टिच स्लिप करेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे। रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, छः फंदे सीधे, एक दो तीन चार पाँच छः, जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। आगे के दो फंदे छोड़कर यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने छः फंदे सीधे बुने, दो चार छः, जाई डाली, एक फंदा सीधा, दो फंदों का एक फंदा बनाया। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, छः फंदे सीधे, एक दो तीन चार पाँच छः, जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। आगे के दो फंदे छोड़कर यहाँ तक हमारे दो पैटर्न कंप्लीट हुए हैं। लास्ट में हमारे पास चार फंदे हैं, दो तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, ऐसे सीधा बना लेंगे। सातवीं रो कंप्लीट हो चुकी है। आठवीं रो है उल्टी साइड, ए स्टिच स्लिप करेंगे। अब देखिए दो फंदे उल्टे बनाएंगे, एक दो, यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे स्लिप करेंगे, वन टू, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एक फंदा उल्टा, जाई डालेंगे, धागा आगे लाएंगे, छः फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। आगे के तीन फंदे छोड़कर यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने दो फंदों का एक फंदा बनाया, एक फंदा उल्टा, जाई डाल, छः फंदे उल्टे, दो, चार, छः। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, दो फंदे स्लिप करेंगे, वन, टू, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एक फंदा उल्टा, जाई डालेंगे, छः फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। लास्ट में तीन फंदे हैं, दो फंदे उल्टे, एक, दो, एस स्टिच उल्टा बना लेंगे। आठवीं रो कंप्लीट हो चुकी है। अब देखिए नौवीं रो है सीधी साइड, एस स्टिच स्लिप करेंगे, यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा, दो फंदे स्लिप करेंगे और बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, छः फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। ऐसी छोड़कर यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने जाई डाली, एक फंदा सीधा बुना, दो फंदों का एक फंदा, छः फंदे सीधे, दो, चार, छः। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, छः फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। लास्ट में पांच फंदे हैं, जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एक फंदा सीधा, एस सीधा बना लेंगे। नौवीं रो कंप्लीट हो चुकी है। दसवीं रो है रॉन्ग साइड, एस स्लिप करेंगे, यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे स्लिप करेंगे और बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बना लेंगे, एक फंदा उल्टा, जाई डालेंगे, छः फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। ऐसे छोड़कर यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा उल्टा बनाया, जाई डाल, छः फंदे उल्टे, दो, चार, छः। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एक फंदा उल्टा, जाई डालेंगे, छः फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। लास्ट में पाँच फंदे हैं। दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एक फंदा उल्टा, जाई डालेंगे, एक फंदा उल्टा, ए स्टिच उल्टा बना लेंगे। तो देखिए टेंथ रॉ कंप्लीट हो चुकी है और हमारा पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। फिर से हम इसे फर्स्ट रॉ से स्टार्ट करेंगे। तो एक बार देखिए, first row right side as stitch slip करेंगे, स्टार्टिंग में चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, बीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, छः फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। आगे के पांच फंदे छोड़कर यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। फिर से इसे रिपीट करेंगे। आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, छः फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, ए स्टिच सीधा बना लेंगे। तो देखिए फिर से हमारा पैटर्न जो है वो फर्स्ट रॉ से स्टार्ट हो गया है। ऐसे ही बार बार इसकी वन टू टेन रो रिपीट करते जाएंगे और ये पैटर्न बनकर ये देखिए इस तरह से दिखने लगेगा। इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। तो मिलते हैं ऐसी ही और नई नई वीडियो के साथ। Till then bye bye friend.